नमस्कार दोस्तों, Delight farm के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी लंबे समय के बाद हम लोग वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि बीच में ऐसा कुछ था नहीं जो हम वीडियो बना के आप सबको बता सकें, इसलिए इतने लंबे समय बाद आज हम Farm update देंगे और साथ ही ट्रांजिशन feed का नतीजा फार्म पे कैसा रहा वो भी आप लोगों को बताएंगे। उससे पहले कहना चाहूँगा, जो भी व्यूअर्स चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन दबा लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुँचे। पहले Farm update बताएं तो अभी के समय पे फार्म पे टोटल गाय जो हैं वो छः हैं, क्योंकि लेबर की कमी है अभी फार्म पे, इसलिए हम हमने गाय कम रखी हैं। लेकिन एक खुशी की बात है कि कम गाय से भी हम अच्छा प्रोडक्शन ले पा रहे हैं, जिसमें से दो गायें प्रेग्नेंट हैं और दो गायें अभी प्रेग्नेंट नहीं हुई हैं और दो गायें अभी ताज़ी ब्याई हुई हैं। जो दो गायें प्रेग्नेंट नहीं हैं उसका बताएं हम, जो गिरलैंडो क्रॉस में है वो गाय रिपीटर कह सकते हैं हम, क्योंकि बार बार वो रिपीट कर रही है, इसलिए अब जाकर हम जीपीजी लगाएंगे। अगर वो फिर से रिपीट करती है तो जीपीजी इस पे किया जाएगा। और दूसरी वाली गाय है उसकी हीट टाइमिंग हम सही से नहीं ले पा रहे हैं दोस्तों, वो साइलेंट हीट पे आती है, तो उस वजह से हम काफ़ी लेट हो चुके हैं इनको दोनों इस गाय को इंसेमिनेट करने में। अभी तक का दोनों गायों ने प्रेग्नेंट हो जाना था, जो काफ़ी लेट हो चुके हैं हम, काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुके हैं। ये हमारी सबसे बड़ी कमी रही है जो अभी तक का हम इन दो गायों को प्रेग्नेंट नहीं कर पाए हैं। तो आने वाले एक दो एक महीने के अंदर या दो एक से डेढ़ महीने के अंदर हमको इन दोनों गायों को कैसे न कैसे प्रेग्नेंट कराना ही होगा, वरना हम काफ़ी लेट हो जाएंगे। और वो फिर लास्ट में जब गाय प्रेग्नेंट होती है तो छः सात महीने में, छः पाँचवें छठे महीने में ही दूध कम कर देगी, जिसमें हमको अपनी जेब से खिलाना पड़ेगा, तो हमको वहाँ पर ज़्यादा लॉस देखने को मिलेगा। इसलिए हमें इनको जल्दी से जल्दी कैसे भी करके प्रेग्नेंट कराना होगा, चाहे वो जीपीजी की सहायता हमें क्यों ना लेनी पड़े। बात आती है लेबर की, तो इस काम में लेबरों की समस्या बहुत ज़्यादा है। लेबर बहुत ज़्यादा परेशान करके रखते हैं, इसलिए जब तक का हमारे पास सिंगल लेबर तक का काम होगा तो हमें प्रॉब्लम्स आएंगी ही आएंगी, लेकिन हमको अब काम बढ़ाना पड़ेगा। तीन से चार लेबर जब तक का हम हायर नहीं कर सकते, इतना काम जब तक का हमारे पास नहीं हो पाएगा, तब तक का हमें लेबरों की प्रॉब्लम थोड़ा सा रहेगी ही। तो काम को जल्द ही बढ़ाया जाएगा। लेबर ज़्यादा रखने में ये फ़ायदा होगा क्योंकि एक लेबर जाएगी तो एटलीस्ट हमारे पास तीन लेबर रहेगी जो काम को हैंडल कर सकती हो। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।